तो ओ, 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 आ, हम्म, स्वागत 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 आप सारे चैंपियन सिविल रॉयल सिविल का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Gradeup civil champions पे। तो एक बार जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दो भाई, आवाज आवाज सही है क्या? एक बार जल्दी से बोलो यार कमेंट बॉक्स में, आवाज आवाज सही है तो फिर फोड़ते हैं आगे। ओके, थोड़ा मैं टेबल भी खिसका लूँ भाई। ओके मेरे भाई, मैं उम्मीद करता हूँ कि आवाज़ सही होगी। आज पढ़ेंगे बेंडिंग स्ट्रेस के क्वेश्चंस, जो हमारे पास क्वेश्चंस होंगे। जी हाँ, एमएसक्यू और एमसीक्यू दोनों ही टाइप के क्वेश्चंस मैंने लिए हैं। और दोस्त, एमएसक्यू क्वेश्चन को लेने का मतलब है उस एक एक क्वेश्चन में काफ़ी मेहनत की गई होगी, क्योंकि एमएसक्यू के लिए कोई बुक्स तो है नहीं ना, प्रीवियस ईयर है, तो उसको खुद से बनाना पड़ता है दोस्तों। तो स्वागत है आपका इस सेशन के बाद। मैं जितने भी जितने भी टाइप्स ऑफ एमएसक्यू क्वेश्चन से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं उन सभी को लेंगे और सभी को सॉल्व भी करेंगे। ओके, अमन रेविका जी बालाघाट से, वेंकटा जी, नवीन सागर जी कोटा से, ओके, और सबके सब यहाँ पे आ चुके हैं, सबका स्वागत है स्वैग से। ओके, तो आज आपका चार बजे मॉक टेस्ट भी हुआ होगा, मैं उम्मीद करता हूं कि आपका मॉक टेस्ट अच्छा गया होगा। Vinod ji, good evening Vinod ji. Okay, तो एक बार सारे दोस्तों को यार जल्दी जल्दी कहाँ चले गए यार, आज सारे लेट लगा रहे हैं सब आने में यार, कहाँ चले गए? मना सूची जी, मना सूची जी केरला से, करेक्ट? केरला से बताए थे आप कल, कहाँ से बताए थे? ओके, नहीं केरला से नहीं थे क्या? ओ ओ ओ केरला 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 से ही तो थे शायद। द अननोन हेवन, ओ क्या यूजर आईडी है, hi hi unknown heaven. Okay so अरे यार मैं कल का वो तो बताना ही, वो लेना भूल गया, शिट। गुड इवनिंग, कल का वो लेना, I forgot to take that ना, कि यूट्यूब में किस किस ने वो देखा। आ, तो कोई बात नहीं, आज फिर यहीं से दिखा देते हैं आपको। ओके, यूट्यूब पर वो देखना भूल गए ना अपन। ग्रेड अप से किस किस ने कमेंट लिखा वो कल वाले क्वेश्चन का आंसर, उसका मेरे को स्क्रीनशॉट लेना चाहिए था, माई फॉल्ट, थोड़ा सा टाइम आपका वेस्ट होगा। ग्रेड अप सिविल चैंपियंस पे सब्सक्राइब मैंने कर रखा है, अच्छा कर रखा है मैंने। ओके, कल का चैनल कहाँ है? ओके, टॉर्शन पढ़ना है कल, और जोशी से के साथ ट्रैफिक फ्लो कहाँ गया मेरा, क्या पढ़ाया था कल? शेयर सेंटर का क्वेश्चन दिया था क्या? ओके, तो शेयर सेंटर का क्वेश्चन दिया था मैंने। ओके, आवाज़ नहीं आती है क्या? अच्छा आती है,
मिश्रा ने सबसे पहले आंसर।
ओके। अच्छा ये कल वाला ये दिखाया था ना, वैसे ही आज का मैं स्क्रीनशॉट लेना भूल गया, दैट्स माय फॉल्ट। तो I was session, I have problem with my network. अच्छा गट्टू जी हैं, अंकिता जी ने जवाब दिया है, पायल जी ने जवाब दिया है, पायल रोगे, अंकिता जी, नवीन सागर जी, ओके, सबको लाइक वाइक भी कर देते हैं भाई, ओके ओके। तो विनोद जी ने भी दिया है, ओके। देवजीत मिश्रा जी बंगाल से हैं, विनोद जी, आभा मौर्य जबलपुर से, विनायक जी भी हैं, ओके, सबको लाइक कर दे रहा हूँ मैं। प्रसील मुन जी दोबारा कल तो नहीं आए थे, लेकिन उन्होंने कल का सेशन इसका मतलब रिवाइंड करके देखा है, कल का सेशन इसका मतलब रिवाइंड करके देखा है। गीतांजलि अमन रेवेका जी बालाघाट से, मन्ना सुची जी, राजकोमल जी, ओके, राजकोमल लगातार आंसर दे रहे हैं, राजकोमल जी लगातार आंसर दे रहे हैं, ओके। अपने पे आ जाएं वापस, ओके दोस्त अपने पे आ जाते हैं। और एक मैं नया थोड़ी देर में ये पीपीटी में क्लास लेता हूँ, नया सॉफ्टवेयर सीख रहा हूँ, उसमें क्लास लूँगा थोड़े ही दिनों में, ओके। नोट में उसमें शेप वे बनाने का भी रहता है, टाइमर वाइमर सेट करने का भी रहता है, तो नोट में मैं क्लास लूँगा। Main subject we should revise. Sai good evening, good evening, good evening. Ranchi से, अरे यार भूल गया, भूल गया, रांची से गुड इवनिंग। बनोज जी, सोनालिका जी, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? ओके, एक बार दोस्त सब जल्दी से लाइक शेयर कर दो, फिर किसी का क्वेश्चन वोश्चन मिस हो जाए, एमएसक्यू एमसीक्यू सब कुछ है, मिस हो जाए तो ठीक नहीं है, जल्दी से लाइक शेयर कर दो दोस्त वीडियो को। और किसी का अच्छा एक और चीज दोस्तों, जो जो मैंने वादा किया है वो सारे वादे निभाएं अगर आपको याद हो तो, जो जो मैंने वादे किए हैं वो सारे सारे वादे निभाएं अगर आपको पता याद हो तो। टेलीग्राम चैनल पे पीडीएफ दिया, ठीक है, एक वादा रह गया था मैथ्स का। अब मैंने एक और आपको थोड़े ही दिन पहले, अगर आपने दिमाग में थोड़ा सा जोर डालोगे, प्रणाम प्रणाम धीमन शिव शिमला से, थोड़ा सा जोर डालोगे तो मैंने एक चीज़ कही थी कि मैं इस चैनल पे लाइव करा पाऊँ मैथ्स की नहीं, मैं नहीं वादा कर सकता, कोशिश पूरी रहेगी, लेकिन Gradeup GATE चैनल पे कर दूंगा। तो Gradeup GATE चैनल पे ट्वेंटी आवर्स का एक मैथ स्टार्ट हुआ है दोस्त, पाँच बजे चलता है, ट्वेंटी आवर्स का मैथ्स का सेशन, ओके। तो आप उसको पाँच बजे चलता है, उसको लगा लीजिए, दो तीन क्लास हो चुकी हैं, ट्वेंटी आवर्स का कंप्लीट मैथ्स होगा आपके लिए लाइव। नहीं तो प्रीवियस तो बहुत सारे चैनल में Gradeup GATE चैनल में पड़े ही हैं। तो ये मेरा वादा था आपको, मैंने कहा था Gradeup CIVIL चैंपियन पे भी कोशिश करूंगा, नहीं तो Gradeup GATE पे तो होगा ही, और वो हो रहा है पाँच बजे। ओके, गुड इवनिंग सबको। अच्छा, ये मैं हूँ, मैं, I, my name is Abhinav Negi. I have 9 plus years of teaching experience, done my MTech from IIT Delhi in Geotechnical Engineering, got All India rank 164 in 2012, mentored more than 70,000 commandos in offline for more than 8,000 hours. कोई भी सजेशन आप मेरे को यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं, जो भी आपका सजेशन, जो भी फीडबैक है। यस लकी चंद्रा, वो मेरा वादा था तो मेरे को पूरा करना था।
ओके, तो ये स्लाइड खैर आपके मतलब की बहुत ज़्यादा नहीं है। अच्छा, ये है ताबड़तोड़ सीरीज दोस्त, ये है ताबड़तोड़ सीरीज। और इस ताबड़तोड़ सीरीज में मैं क्या कर रहा हूँ, मैं ले रहा हूँ अभी बेंडिंग स्ट्रेस के क्वेश्चंस। कॉन्सेप्ट मैं सुबह Gradeup की ऐप पे ले चुका हूँ और कल मैं लेने वाला हूँ दोस्त कंप्लीट टॉर्शन इन वन आवर। तो ये भी लेना जोशी सर लेने वाले हैं ट्रैफिक डेंसिटी के ऊपर क्वेश्चन। तो आपको तीन बजे जोशी सर, एट बजे पे मैं ये आपको करना है। मैं इसका क्लास डेली डेली लेती हूँ। Good good Suchi ji, Lucky Chandra thank you thank you. Okay good evening, maths class is very nice. Okay बिल्कुल बिल्कुल सर, बहुत ही हाईली एक्सपीरियंस फैकल्टी। मेरे से नहीं, मेरे से मेरी क्लास से भी ज़्यादा अच्छी है क्या? Okay just kidding just kidding. Okay तो ये पूरा ताबड़तोड़ सीरीज का है, पूरा पूरा मेरे भाई पूरे महीने, महीने का, पूरे महीने का सीरीज आपको दे दिया है। अच्छा, the last lap free app series दोस्त, last lap free app series. अगर आपने मेरे से ओसीएफ का कुछ देखना था तो आप ये वाला क्लास लगा सकते हैं दोस्त। ओके, ओसीएफ की क्लासेस लास्ट लैप, ये ऐप की है दोस्त, ऐप की, ऐप पे आता हूं मैं ग्यारह ए एम पर। ओके, हर दिन नहीं, कुछ कुछ दिन दिन आप यहाँ से मिल जाएगा आपको PDF Gradeup civil champions पे, टेलीग्राम चैनल पे, जो यूट्यूब का नाम है वही टेलीग्राम का नाम भी है। और कल मैं पढ़ाने वाला हूँ यहाँ पे one stop solution for Mohr circle दोस्त। आप कहोगे सर ये तो हम पढ़ चुके हैं दोस्त, ये तुम कहोगे सर ये तो हम पढ़ चुके हैं यूट्यूब पे। मेरे भाई इसके क्वेश्चन अलग होंगे, इसके क्वेश्चन अलग होंगे भाई, ठीक है। सर कौन से सब्जेक्ट्स पर ज़्यादा फोकस करें तो मैं नहीं कह सकता नोन, लेकिन रेलवे एयरपोर्ट के सिर्फ जैसे आप रिवीजन वाला सेशन मैराथन वाला जोशी सर का देख लिया, ठीक है, दैट विल बी इनफ। या रेलवे आप छोड़ सकते हैं, स्टील आप छोड़ सकते हैं, एफएम अगर छोड़ सकते हैं, अभी तक नहीं पढ़ा है, बाकी सारे स्कोरिंग है। छोड़ना है तो मैं बता सकता हूँ ये वाले से छोड़ सकते हैं। कृष्णकांत जी हेलो हेलो, ओके। तो ये द लास्ट लैप है दोस्त फ्री सीरीज ऐप पे। अच्छा, और ऐप में ना आज मैंने क्या पढ़ाया था, कंप्लीट बेंडिंग स्ट्रेस है कॉन्सेप्ट, तो इस पर्टिकुलर सेशन में मैं उसके क्वेश्चंस लूंगा दोस्त। ओके दोस्त, और कोई आपका सजेशन मैथ्स का आपने बहुत दिनों से मेरे को कह रहे थे, तो मेरे हमेशा दिमाग में रहता है और मैं उसको आज पूरा कर रहा हूं, तो आज नींद थोड़ी ज़्यादा अच्छी आएगी। ओके, क्या बाल गीले वीले लग रहे हैं क्या? बाल गीले रोज नहीं नहाते हैं यार सर्दियों में, ठीक है, गीले वीले कर लेता हूँ मैं बाल, नहाता रोज नहाने की क्या ज़रूरत है, एक घंटा वैसे लग जाता है नहाने में। ओके, आप कहेंगे एक घंटा कैसे, पहले आधा घंटा तो मूड बनाने में लग जाता है, नहाएं कि नहीं नहाएं। ओके चलो दोस्त, ऑल डन। कोई और सजेशन आपका, कोई और आपका हुक्म, आपके सारे हुक्म सर आंखों पर मैथ्स का है तो मैंने बोल दिया, और कोई हुक्म दोस्त, कोई सजेशन आप सबका? स्टार्ट करें फिर बेंडिंग स्ट्रेस दोस्त, बेंडिंग स्ट्रेस स्टार्ट करें। और कोई संदेश? कोई संदेश नहीं, ओके ठीक है, स्टार्ट कर रहे हैं फिर। हाउस द जोश कमांडो, एक बार बोल दीजिए जोश कैसा है, फिर क्वेश्चन लेना स्टार्ट कर रहा हूं मैं। एक बार जोश कैसा है सबका आपका, आपके उधर टेम्परेचर कितना है? टेम्परेचर दिल्ली में जितना है उतना ही होगा यार, अब वो वाली एक है ना, वो स्वेट शर्ट भी है, अब कहाँ मेरे को इतना दो मिनट पहले बड़े मतलब पीपीटी टीपीटी बहुत उधर वीडियो से वो करता हूँ, उसको निकालने में और टाइम लग जाएगा, उतना टाइम ही नहीं लग पा रहा है। ओके ओके दोस्त, ठंड है, ठंड है, दिल्ली वाली ठंड है दोस्त। ओके स्टार्ट करते हैं। क्या हो गया? ओके मेरे भाई मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है आपको पता ही है। इसका कंप्लीट डेरिवेशन मैंने सुबह बताया था कि कहाँ से आता है ये फॉर्मूला। मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है आर स्क्वायर डी है, ये कंप्लीट मैंने इसका डेरिवेशन बताया था ऐप में इलेवन ए एम पर, ठीक है। अगर आपको डेरिवेशन देखना है तो उसका ऐप का इलेवन ए एम वाला क्लास देख सकते हैं, वहां पे कंप्लीट डेरिवेशन बताया था मोमेंट ऑफ इनर्शिया। इसका फिजिकल मतलब क्या होता है? इसका फिजिकल मतलब होता है कि जितना मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा होगा उस वस्तु को उस एक्सेस के अबाउट उतना ही घुमाने में मुश्किल होगा। ओसीएफ से तीन से चार मार्क्स आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, एफएम से पांच से छह मार्क्स। ओके, वापस से मैं बोल दे रहा हूं दोस्त, वो जितना ज्यादा, जितना ज्यादा होगा मोमेंट ऑफ इनर्शिया, जितना ज्यादा होगा मोमेंट ऑफ इनर्शिया उस वस्तु को घुमाने में उतना ही ज्यादा ताकत लगानी पड़ेगी। मोमेंट ऑफ इनर्शिया इसका ज्यादा, ये इसका फिजिकल मतलब है दोस्त, ठीक है। बेंडिंग क्या होता है कि मेरे पास बेंडिंग स्ट्रेस होते हैं, जैसे किसी बीम का क्रॉस सेक्शन है ऐसा बेंडिंग स्ट्रेस। बेंडिंग स्ट्रेस मतलब जो मूवमेंट के कारण आते हैं, पी अपॉन ए नहीं, फोर्स अपॉन एरिया नहीं, पी अपॉन ए नहीं, फोर्स अपॉन एरिया नहीं, मूवमेंट के कारण जो स्ट्रेस आते हैं जब किसी बीम पे सब मूवमेंट लगता है तो वो स्ट्रेस होते हैं दोस्त इस तरीके से। ऊपर सबसे ज्यादा होते हैं, कंप्रेशन टेंशन जरूरी नहीं ऊपर टेंशन नीचे कंप्रेशन भी हो सकता है, सब सुबह बताया इलेवन ए एम पे। इस सेशन में ज्यादा क्वेश्चन लेने का ट्राई करूंगा। तो कि, कोई किसी भी न्यूट्रल एक्सिस से, न्यूट्रल एक्सिस होती है सेंट्रोइडल एक्सिस, अगर इसका डी है तो न्यूट्रल एक्सिस होगा डी बाई टू पे, इलास्टिक केस में न्यूट्रल एक्सिस होता है सेंट्रल एक्सिस पे। तो न्यूट्रल एक्सिस से वाई डिस्टेंस पे जो स्ट्रेस होगा, bending stress at y distance is equal to M, moment कितना है उस सेक्शन पे, upon moment of inertia about neutral axis, Young's modulus upon radius of curvature, ठीक है। ये है न्यूट्रल एक्सिस से वाई दूर ऊपर या वाई दूर नीचे कितना बेंडिंग स्ट्रेस होगा। सिग्मा क्या है, stress at y distance from neutral axis, चाहे ऊपर हो चाहे नीचे हो। एम क्या है, moment at that section. I क्या है, moment of inertia about, about moment of inertia तो हर एक्सिस का अबाउट अलग अलग होता है, तो moment of inertia about neutral axis. Neutral axis कौन सी होती है, central axis, E by R. अच्छा एक चीज सुबह नहीं बताई थी वो यहाँ पे बता देता हूँ दोस्त, सारे कॉन्सेप्ट तो सुबह बता ही दिए थे। तीन कॉन्सेप्ट में बेंडिंग स्ट्रेस खत्म किया था सुबह, तीन क्वेश्चन में कॉन्सेप्ट में बेंडिंग स्ट्रेस खत्म किया था। अगर एक प्योर बेंडिंग और प्रिज्मेटिक बीम है, ये सुबह नहीं बताया था ऐप में, अगर एक प्योर बेंडिंग है और प्रिज्मेटिक बीम दे रखी है, इस खास बात क्या होती है इसकी देखना। पहली बात तो, पहली बात तो प्योर बेंडिंग मतलब, पहली बात तो प्योर बेंडिंग मतलब M is equal to constant, prismatic beam मतलब E I is equal to constant.
प्रिज्मेटिक बीम मतलब E I is equal to constant. Pure bending मतलब M is equal to constant, prismatic beam मतलब E I is equal to constant. तो दोस्त यहां से देखना क्या होता है, M by I is equal to E by R. तो यहां से वन बाई आर क्या हो जाएगा, एम बाई ई आई। अच्छा, अगर आर कॉन्स, एम प्योर बेंडिंग है मतलब एम कांस्टेंट है, प्योर बेंडिंग है दोस्त इसका मतलब है कि एम कांस्टेंट है, प्योर बेंडिंग है दोस्त इसका मतलब एम कांस्टेंट है। और प्रिज्मेटिक है मतलब ई आई कांस्टेंट है। प्रिज्मेटिक मतलब दोस्त वैसी बीम जिसका ई आई कांस्टेंट रहता है, प्रिज्मेटिक मतलब वैसी बीम जिसका ई आई कांस्टेंट रहता है, ई इंटू आई जिसका कांस्टेंट रहता है। ओके, तो pure bending M constant, E I constant, so is equal to constant upon constant, constant ही होता है, constant for, constant for this case pure bending. तो आर कांस्टेंट हो जाएगा, तो आर कांस्टेंट हो जाएगा मतलब जो बीम जब उसको मूवमेंट लगेगा तो बीम का डिफ्लेक्शन किस शेप का होगा, आर कांस्टेंट किसका होता है दोस्त, आर कांस्टेंट किसका होता है, सर्कल का होता है। तो आपसे बहुत सारे एग्जाम में पूछता है, तो प्योर बेंडिंग के लिए और प्रिज्मेटिक के लिए ये कांस्टेंट होता है। ओके ओके ओके, ठीक है। तो एक फिर मैंने बताया था अगर पी भी लग रहा है एम भी लग रहा है तब क्या होगा। सेकंड, पहला कौन, तीन कॉन्सेप्ट में खत्म किया था, पहला ये, दूसरा अगर एम भी लग रहा है, अगर एम भी लग रहा है और ये एम भी लग रहा है और एम के कारण क्या होगा, बेंडिंग स्ट्रेस, और पी के कारण क्या होगा, पी के कारण क्या होगा, direct stress, force by area. ये सिग्मा डायरेक्ट मतलब force by area, P by compression में पी बाय, और ये क्या होगा, बेंडिंग स्ट्रेस सिग्मा बी। ये कौन सा वाला होता है, M by I into Y वाला। तो दोनों को अलग अलग इंडिविजुअली ऐड कर दो। ऐड करना आप क्या सिखाऊं मैं आपको यार, ऐड करना क्या सिखाऊं मैं आपको, आता ही है। तो ये जो रेड वाला पी है दोस्त, इसी कारण डायरेक्ट स्ट्रेस होगा। डायरेक्ट स्ट्रेस मतलब जो फोर्स के कारण आता है, जो पहले चैप्टर में पढ़ते हैं, सो में मुंह उठा के पहले दिन जो पढ़ते हैं, सो में मुंह उठा के पहले दिन क्या पढ़ते हैं, स्ट्रेस होता है पी बाई ए, जिसका पूरा कंप्लीट अंदर से फीलिंग बताया था, internal force by area blue colour से पूरा बताया था Gradeup civil champions YouTube channel पर। तो एक तो पी बाई ए हो गया डायरेक्ट स्ट्रेस, और ये एम के कारण क्या हो गया, बेंडिंग। दोनों को ऐड कर दो। अब ऐड करना कहां सिखाऊं मैं आपको, बताओ, तुम चैंपियन हो, फिर फिर मैं ये सिखाऊं। अब यहाँ पे हद हो गई कि इसको ऐड करके ऐसा। और पहली बात तो हमेशा ऊपर कंप्रेशन नहीं होता, अगर बीम पे ऐसे वाला मूवमेंट लग रहा हो दोस्त तो ऊपर टेंशन नीचे कंप्रेशन भी हो सकता है। सर ऐसा वाला क्यों बोल रहे हो सर, सर क्यों बोल रहे हो सर, ये तो हॉगिंग है सर, हॉगिंग बोलो ना सर, अच्छा नहीं लगता आप इतने बड़े टीचर हो और ऐसा वाला और ऐसा वाला करते हो। अरे का का हॉगिंग, कौन बता दिया हॉगिंग में, का हॉगिंग है, का हॉगिंग का, ये क्या है, क्या है ये, क्या है, सैगिंग बोलोगे तुम, क्या है ये बताना, ये क्या है बताना, सैगिंग पढ़ लिए होंगे तुम इसको। अरे क्या सैगिंग भैया, ये आदमी हो तो सैगिंग कहो, और यही बीम को ये वाला आदमी हॉगिंग बोले, ये इस बीम को सैगिंग बोलत है और ये आदमी इस बीम को हॉगिंग बोलत है, तो सैगिंग हॉगिंग कुछ ना होवत है, सैगिंग हॉगिंग कुछ ना होवत है, तो फ्रेम ऑफ रेफरेंस होवत है। इसलिए मैं इसको ऐसा वाला मोमेंट बोला हॉगिंग बोलने के बजाय, क्योंकि हॉगिंग सैगिंग बोलना बहुत अच्छा नहीं है, हैगिंग सॉगिंग बोलना बोलना अच्छा नहीं है। इस ये वाला चीज इस वाले आदमी के लिए हॉगिंग है और इस वाले आदमी के लिए सैगिंग है दोस्त। अरे बोलो वाई एन समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है यार, जरा कमेंट बॉक्स में यार, वाई एन नहीं बोलते हो यार, कमेंट, कमेंट बॉक्स में वाई एन बोलो यार, वाई एन बोलो यार, सोनू कुमार जी वाई एन बोलो। अरे मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा, कॉन्सेप्ट समझ आया कि नहीं आया, कॉन्सेप्ट समझ आया कि नहीं आया? भूलोगे कभी आपका कॉन्सेप्ट बताओ, कभी भूल जाओगे क्या कॉन्सेप्ट ऑफ सैगिंग हॉगिंग का? ना भूलो। फिर एक और चीज ऐसी लोग बेवकूफ बनाते हैं, एक और चीज पे, एक और चीज पे लोग बेवकूफ बनाते हैं कि पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर होता है जहां से बेंडिंग मोमेंट साइन चेंज करता है प्लस से माइनस, या, या जहां पे बेंडिंग मोमेंट साइन करता है चेंज माइनस से प्लस। फिर वो जीरो वाले को पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर नहीं कहते हैं, जीरो वाले को पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर नहीं कहते हैं, जहां पे पॉजिटिव से नेगेटिव या नेगेटिव से पॉजिटिव होता है उसको कहते हैं, उसको कहते हैं। ओके चंदन सर आ गए हैं। चंदन सर आप वही हो क्या, क्योंकि डीपी नहीं दिखा रहा है मेरे वाले लैपटॉप में, वही हो अगर आप तो दस बजे वाला सेशन अपने टेलीग्राम में शेयर कर देना जिसमें पचास हजार स्टूडेंट है, दस बजे वाला। ओके ऑसम एक्सेंट है आपका सर। ओके आदमी भी ऑसम हूं स्वरन स्वान जी। चंदन सर जी उदयपुर से, आज ही सुबह भेजा है इनको दिल्ली से। ओके <laughs> ओके टुकू को मेरा सलाम। ओके सेशन शेयर कर देना। ओके आऊंगा मैं टेलीग्राम चैनल में देखने। ओके इधर देखो, अब देखो ऐसा बोलते हैं लोग माइनस से पॉजिटिव, सही बोलते हैं, सही बोलते हैं, जीरो वाले को नहीं बोलते कॉन्ट्राफ्लेक्चर, लेकिन उसकी फीलिंग क्या है, उसका इंपॉर्टेंस क्या है, बताया हूं मैं आपको उसका इंपॉर्टेंस क्या है यार दोस्त, उसका इंपॉर्टेंस इतनी समझ जाओगे ना तो ये याद रखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी मेरे भाई। कंक्रीट तो टेंशन में वीक होता है, कंक्रीट तो टेंशन में वीक होता है। अरे सर हाँ पत, अरे यार तुम्हें बताया है स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व के तो बनाते हुए, स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व बनाते हुए बताया है, बताया है स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व बनाते हुए बताया है कि अगर टेंशन में वो जल्दी टूट जाता है ब्रिटल मटेरियल और कंप्रेशन में ज्यादा स्ट्रेस ले लेते हैं, बताया था। कंक्रीट के लिए नहीं, हर, हर उसके लिए, हर ब्रिटल के लिए, हर ब्रिटल मटेरियल कंप्रेशन में ज्यादा स्ट्रेस ले लेता है, टेंशन में जल्दी टूट जाता है, तो टेंशन में हमें सरिया डालना पड़ता है। अब ये वाला बीम मतलब ऐसा, इसको सैगिंग बोलना तो मेरे को अच्छा नहीं लग रहा अब, और ये वाला मतलब ऐसा, तो यदि ऐसा है, ऐसा है तो जो मैं सरिया डालूंगा, यहां टेंशन कहां गया, यहां टेंशन कहां आ रहा है, नीचे, तो यहां नीचे आएगा सरिया।
यहां टेंशन कहां आ रहा है? ऊपर, तो ऊपर आएगा सरिया। इसीलिए तो कॉन्ट्राफ्लेक्चर की खासियत आ गई समझ, ताकि जो साइट में काम कर रहा है, अपन तो CIVIL इंजीनियर हैं, देखो रॉयल हैं, रॉयल हैं, अपन तो साइट में नहीं जाएंगे। अपन के चंदन झा सर के किसी विद्यार्थी को पकड़ेंगे, इलेक्ट्रॉनिक्स वाले को, अरे हम थोड़ी सरिया डालेंगे, इलेक्ट्रॉनिक्स का कोई है बालक। अब इलेक्ट्रॉनिक्स के आपको पता है मोबाइल की एक चिप तक इंडिया में नहीं बनती है, तो क्या करेंगे चंदन सर के स्टूडेंट? चंदन सर के स्टूडेंट को अरे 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 बेटा चलो साइट में काम करो, दोगे दस हजार रुपये पर आवर देंगे। तो साइट में जाएंगे, दस हजार रुपये पर आवर, वो दस हजार पर वो देंगे, पर आवर बोल रहा हूँ मैं यार, ओके क्या बोलते हैं उसको, पर मंथ। तो वो जाएंगे अब, तो उनको तो नहीं पता अब ये टेंशन क्या होता है, टेंशन रीइंफोर्समेंट क्या होता है, तो उनको बोलेंगे बेटा ये पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर है, इससे पहले सर ये यहां लगेगा कि टेंशन नीचे था, उसके बाद हॉगिंग है मतलब ऊपर टेंशन है तो वहां लगेगा, हॉगिंग मतलब ऐसा। अरे कॉन्सेप्ट समझे कि नहीं समझे? पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर का अर्थ है जहां से रीइंफोर्समेंट चेंज करेगा चंदन झा सर का स्टूडेंट। अरे वाई एन बोलो यार कमेंट बॉक्स में, वाई एन बोलो सबके सब कमेंट बॉक्स में, वाई एन नहीं बोल रहे हो यार। हर लाइक शेयर करो दोस्त यार वीडियो, टेलीग्राम चैनल पे डालो वीडियो, आप सब फुल फॉर्म में आज बोलो भाई वाई एन कॉन्सेप्ट समझ आ रहा है कि नहीं? मेरे उस पर मत जाना कि मैं हंसा रहा हूं या क्या कर रहा हूं, उस पर मत जाना। कॉन्सेप्ट समझ आया तो चैनल पे सब्सक्राइब करना है, चैनल को लाइक करना है, चैनल को देखना है। और मैं कितना भी हंसा लूं और कॉन्सेप्ट ढंग से डिलीवर नहीं कर पा रहा हूं, फीलिंग नहीं बता पा रहा हूं, तो डिसलाइक कर देना वीडियो को अभी के अभी, अनसब्सक्राइब करना चैनल को अभी के अभी। वाई एन बोलो कॉन्सेप्ट के लिए, वाई एन बोलो कॉन्सेप्ट के लिए, कॉन्सेप्ट के लिए वाई एन समझ आया? पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर का मतलब क्या होता है? या ये नेगेटिव, अगर कोई ऐसा बीम है और इसका बेंडिंग मोमेंट ऐसा है, नेगेटिव था पहले और फिर इसको नेगेटिव मान लो, चलो छोड़ो, मेरे पॉइंट ऑफ कॉन्ट्राफ्लेक्चर ऐसा पहले नेगेटिव था फिर पॉजिटिव था, मतलब यहाँ पे ये, यहाँ पे ये हो रहा था, यहाँ पे ये हो रहा था हॉगिंग टाइप का, जिसको आप लोग हॉगिंग बोलते हो, यहाँ पे ये हो रही थी बीम ऐसी हॉगिंग टाइप की। अरे क्या ज्यादा ही जल्दी हो गई क्या मेरे को, आराम से कूल डाउन कूल डाउन। यहाँ पे हो रही थी इस टाइप की और यहाँ पे हो रही थी इस टाइप की, तो यहाँ टेंशन ऊपर, यहाँ कंप्रेशन नीचे, इसलिए वाई एन बोलो। कॉन्सेप्ट समझ आया कि नहीं आया? मेरे एसेंट पे नहीं, मेरी आवाज पे नहीं, मेरी एनर्जी पे नहीं, मेरे कॉन्सेप्ट पे लाइक चाहिए मेरे को दोस्त। सब लोग ऐसे ही पढ़ लेते हैं बस, कॉन्ट्राफ्लेक्चर कॉन्सेप्ट पे नहीं जाता। हटाओ, कहां से कहां पहुंच गया मैं। तो इन दोनों को ऐड कर देना है दोस्त, ठीक है। उसमें तो पहला कॉन्सेप्ट, दूसरा कॉन्सेप्ट, तीसरा कॉन्सेप्ट क्या होता है कि यार अलग अलग मटेरियल है ना, तो उनका न्यूट्रल एक्सिस निकालना है। न्यूट्रल एक्सिस क्या होता है? सेंट्रोइडल एक्सिस। तो सेंट्रोइडल एक्सिस के लिए अगर अलग अलग मटेरियल है ना, तो क्या होता है, वाई बार सेंट्रोइडल एक्सिस का फॉर्मूला होता है A one Y one bar plus A two Y two bar upon A one plus A two. Okay, अब ये फॉर्मूला भी तुम पढ़ लिए होंगे, इसका पता है डेरिवेशन? चंदन सर मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा आपको यार? ओके <clears throat> मेरे भाई एक बार जल्दी से बोलना दोस्त, जल्दी से बोलना दोस्त, ये वाला फॉर्मूला कैसे आता है पता है क्या दोस्त? ये वाला फॉर्मूला कैसे आता है बोलना दोस्त, ये वाला फॉर्मूला कैसे आता है अगर आपको पता है क्या? ये फॉर्मूला कैसे आता है बोलना जल्दी बोलना, पता है क्या? कमेंट बॉक्स में लिखो, कमेंट बॉक्स में लिखो, कमेंट बॉक्स में लिखो अगर आता आपको पता है तो सबके सब दोस्त। सर पूरे दिन का टेंशन आपके लेक्चर चले जाता है। ओके ओके मेरे भाई देखो इसका फॉर्मूला कैसे आता है दोस्त, कि किसी भी, अगर मान लो इसका सपोज यंग्स मॉडुलस E one था, इसका यंग्स मॉडुलस सपोज E to था, और सपोज सपोज E one ज्यादा था E to से, सपोज सपोज तो मतलब E one ज्यादा मजबूत था, तो मतलब E one ज्यादा मजबूत था। सर मेरे को डर लग रहा, नीलेश ओके इंडिविजुअल, तो 10 बजे आना है। जिसको डर लग रहा है Gradeup GATE चैनल पे सेशन लेने वाला हूं आज, जिसको डर लग रहा है Gradeup GATE चैनल पे सेशन लेने वाला हूं 10 बजे आज ही, वहां पे आना है जिसको भी डर लग रहा है। अच्छा suppose E one greater than E two है तो मॉडुलर रेशियो क्या हो जाएगा, E one by E two. Okay तो अगर मेरे को सबको मेटल वन में कन्वर्ट करना है तो मेटल वन में कन्वर्ट करना है तो इसका विड्थ बी था तो बी के सब मेटल वन में कन्वर्ट करना है तो उतने का उतना ही रहेगा, ये मेटल वन है ये टू है, उतने का उतना ही रहेगा। मेटल टू भाई कमजोर था तो मेटल वन उसके बदले लगाना है, तो मेटल वन तो कम में ही काम चल जाएगा। कितना कम होगा, डेप्थ में चेंज नहीं करते हैं अपने सिलेबस में, कितना कम करना है बी बाय एम। ये मेटल वन में कन्वर्ट कर दिया, मेटल वन के बदले तो उतना ही बड़ा, घोड़े, घोड़े के बदले मेटल वन घोड़ा था, घोड़ा क्योंकि उसकी वैल्यू ज्यादा है तो घोड़े के बदले तो उतने ही घोड़े, लेकिन खच्चर था तो खच्चर के बदले घोड़े लगाना है, खच्चर के बदले घोड़े लगाना है तो कम लगाना पड़ेगा। अगर मेटल टू में कन्वर्ट करना है दोस्तों, अगर मेटल टू में कन्वर्ट करना है तो खच्चर के बदले तो उतने ही खच्चर बी और डी टू मेटल टू में। अच्छा ये तो घोड़ा था, घोड़ा ज्यादा वैल्यू था इसका, खच्चर कम था, तो घोड़े के बदले खच्चर लगाना है तो ज्यादा खच्चर लगाना पड़ेगा, कितना, M times of B. Okay torsion का भी पढ़ाने वाले हैं सर। ओके सर डर लग रहा है, ओके दस, जिसको डर लग रहा है आज दस बजे सेशन लूंगा Gradeup GATE चैनल पर। ओके तो यहां से आगे चलते हैं दोस्त, यहां से आगे चलते हैं। ओके तो मेरे पास ये फॉर्मूला कैसे आता है, किसी भी, जैसे मेरे पास ये एरिया कुछ इस टाइप का आ गया सपोज, इसका क्वेश्चन करा दूंगा, इसका हल्का सा भी आपको थोड़ा डाउट लग रहा है ना, थोड़ा समझ नहीं आ रहा तो क्वेश्चन करा दूंगा इसका। ऐसा इस एक काम करता हूँ, इसी इसी के बाद क्वेश्चन ले लेता हूँ। तो इसका सेंटर ऑफ मास का फॉर्मूला कैसे, ये कैसे आ जाता है दोस्त, बहुत बार पढ़े होंगे बचपन से, बचपन से बहुत बार पढ़े होंगे, पर कैसे आ जाता है दोस्त ये, बचपन में पढ़े होंगे M one R one bar plus M two R two bar upon M one plus M two ऐसे। दोस्त क्या है कि अगर इस पूरे मास को, इस ऊपर वाले मास का यहाँ पे कहीं सेंटर ऑफ मास है वाई वन बार, इसका कहीं यहाँ पे centre of mass Y two bar, और पूरे का सेंटर ऑफ मास सपोज यहाँ पे कहीं पे है वाई बार, तो अगर पूरे को मैं यहाँ कंसंट्रेट मान रहा हूं मास को, तो उस पूरे मास को मैं यहां मान रहा हूं A one plus A two, तो A one plus A two into Y bar जो मूवमेंट होगा वो होना चाहिए individual, A one Y one bar plus A two Y two bar. नहीं आया समझ, क्योंकि राइटिंग इतनी अच्छी नहीं थी, राइटिंग इतनी अच्छी नहीं थी। अब दोबारा बताता हूं, वाई बार तुम ऊपर से भी ले सकते हो नीचे से भी ले सकते हो, दोबारा बताता हूं, दोबारा जल्दी मिट जा, जल्दी मिट जा, इसलिए देर लगता है मिटने में, इसलिए मैं थोड़े दिनों में नए सॉफ्टवेयर में आने वाला हूं। देखो ये एक चीज था लकड़ी का सपोज, और ये एक चीज था। ये एरिया ए वन है दोस्त, इसका सेंटर ऑफ मास था यहाँ पे कहीं पे, सपोज की दूरी थी Y one bar. Okay, suppose दोस्त ये वाला एरिया ए टू था, इसका सेंटर ऑफ मास यहाँ था और ये दूरी थी वाई टू बार। और दोस्त पूरे के पूरे का सेंटर ऑफ मास मैं यहां मान लेता हूं पूरा, और इसकी दूरी थी वाई बार। तो इस पूरे को यहां मान लिया ना, इस पूरे को यहां, दोनों डब्बों को, मोटे डब्बे पतले डब्बा, मोटी बीवी पतली बीवी, मोटी गर्लफ्रेंड पतली गर्लफ्रेंड, दोनों को यहां मान लिया। तो इसका, इसके अबाउट सेंटर ऑफ मास कितना होगा, किसके अबाउट, इस व्हाइट लाइन के अबाउट कितना होगा, एरिया का मोमेंट, एरिया इंटू डिस्टेंस, पूरे एरिया को यहां मान सकता हूं ना, तभी तो सेंटर ऑफ मास है, तभी तो सेंटर ऑफ मास है, पूरे एरिया को यहां मान सकता हूं ना, into Y bar, area into distance, इस व्हाइट एक्सिस के बराबर, इस व्हाइट एक्सिस के अबाउट एरिया इंटू डिस्टेंस, पूरे एरिया को यहां मान लिया कंसंट्रेटेड, और वो होना चाहिए इंडिविजुअल एरिया के बराबर। एरिया ए वन का मूवमेंट कितना होगा, A one Y one bar, उस एक्सिस के अबाउट एरिया का मूवमेंट, फोर्स का मूवमेंट क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्टेंस, एरिया का मूवमेंट क्या होगा, area into distance, A one into Y one bar, और इसका कितना होगा, इस पूरे को यहां मान सकते हो तुम A two into Y two bar, यहां से A one plus A two नीचे जाएगा तो फॉर्मूला बन जाता है ये वाला, ऐसे फॉर्मूला आता है, तुम इसको आज तक ऐसे ही पढ़ते आए थे, डेरिवेशन तो एक लाइन का था उसका। वाई एन ठोको, समझ आया कि नहीं, जल्दी से वाई एन ठोको, वाई एन ठोको, समझ आया कि नहीं, जल्दी से दोस्त यार, वाई एन ठोको जल्दी से, वाई एन ठोको। लाइक नहीं करने का है तुमको लग रहा है, शेयर नहीं करोगे। टॉर्शन कब से पढ़ने पढ़ने कब सेशन है ना, कल परसों कभी है, वो थंबनेल देख रहा था, आप देखो पूरा सेशन तो देता हूँ यार मैं, पूरा चैनल तो देता हूँ, वहां से अब क्या वाई एन बोलूं यार। ओके जल्दी से दोस्त, जल्दी से बोलो यार, समझ आया कि नहीं कॉन्सेप्ट जिसको तुम आज तक ऐसे ही याद करते रहते, अब कभी नहीं भूलोगे, अब कभी नहीं भूलोगे। नवीन सागर जी ओके, चलो क्वेश्चन पे आते, चलो इसके बाद वही वाला क्वेश्चन लेना ना डायरेक्ट, ठीक है, डायरेक्ट वही वाला क्वेश्चन, एमएसक्यू भी है देखो बीच में सब एमएसक्यू भी है, ये है, ये वही वाला है, लाइक ठग है यार, ये वही वाला क्वेश्चन है आपके लिए, जल्दी बोलो। Find neutral axis given Young's modulus of, अच्छा जिसका यंग्स मॉडुलस ज्यादा होता है मजबूत क्यों होता है, जिसका यंग्स मॉडुलस ज्यादा होता है मजबूत क्यों होता है? अरे क्योंकि यंग, अरे व्हाइट के ऊपर व्हाइट कैसे लिखेगा यार, क्योंकि यंग्स मॉडुलस होता है स्ट्रेस बाय स्ट्रेन, तो जिसका स्ट्रेस लगाने पे स्ट्रेन जितना कम हो रहा है किसी पर्टिकुलर स्ट्रेस पे, इसका मतलब वो उतना ही ज्यादा यंग्स मॉडुलस या उतना ही ज्यादा मजबूत है, जिसका स्ट्रेन कम होगा ज्यादा मजबूत होगा ना। दस बजे कौन सा टॉपिक का लेक्चर है, दस बजे मैं बताने वाला हूं कि कैसे आपके दिमाग से टेंशन कम होगी, कैसे दो हज़ार इक्कीस के लिए या दो हज़ार बाईस में से अगर दुविधा है तो कैसे चुने, और दो हज़ार इक्कीस को यदि चुन चुके हो तो कैसे आगे बढ़-, आगे बढ़े, ये बताऊंगा कहां पर, Gradeup GATE चैनल पे दस बजे। ओके जल्दी से दोस्त, कहां गया मैं? अच्छा जिसका यंग्स मॉडल ज्यादा होता है तो कौन मजबूत हुआ यहाँ पे, स्टील के एल्यूमिनियम? कौन मजबूत हुआ यहाँ पे? स्टील का यंग्स मॉडल ज्यादा है एल्यूमिनियम का इतना है, तो अच्छा अच्छा ठीक है। तो जब भी तुम्हें निकालना है दोस्त centro neutral axis, neutral axis centroidal axis होती है और उसके लिए फॉर्मूला होता है ये, तो आपको पहले या तो उसको होमोजेनस बनाना पड़ेगा, क्योंकि तुम एरिया के टर्म्स में बात कर रहे हो, मास के टर्म्स में तो बात कर नहीं रहे, तो तुमको पहले या तो पूरा का पूरा एल्यूमिनियम का बनाना पड़ेगा या पूरा का पूरा स्टील का बनाना पड़ेगा। एक काम करता हूं, मैं पूरा का पूरा एल्यूमिनियम का बना देता हूं, स्टील का भी बना दूंगा दोस्त। एल्यूमिनियम के एल्यूमिनियम डालना है तो एल्यूमिनियम के एल्यूमिनियम तो उतना ही आएगा, और स्टील के वाले अच्छा एम कितना होगा, 200 बाई 70। स्टील के बदले एल्यूमिनियम डालना है, और स्टील तो मजबूत था तो एल्यूमिनियम तो एल्यूमिनियम डालना है उसके बदले, तो एल्यूमिनियम ज्यादा डलेगा, एल्यूमिनियम ज्यादा डलेगा, तो एल्यूमिनियम ये भी एल्यूमिनियम डाला, डेप्थ में चेंज नहीं करते हैं दोस्त। कितना डालना डालना पड़ेगा, M times of B, M times of thirty, M times of B कितना है इसका 30, सो एम एम कितना है 200 बाई 70 इंटू 30, तो 200 बाई 70 इंटू 30 करोगे तो कितना आ रहा है दोस्त, 200 डिवाइडेड बाय ये करोगे तो ये पहली बात तो 75 है दोस्त, 75 है, तो इसको करोगे तो ये 80 आ जाएगा दोस्त। तो फॉर्मूला लगाओगे दोस्त वो वाला, तो वाई बार कितना आ जाएगा, पहले वाले का एरिया ऊपर वाले का 30 इंटू फोर्टी, इसका सेंटर ऑफ मास कितनी दूरी पर आएगा 20 पे, फिर नीचे वाले मोटे वाले का कितना होगा, एट मोटी 80 इंटू एट्टी, इसका सेंटर ऑफ मास कहाँ रहेगा यहाँ पे 40 और 40, 80 दूरी पे, upon A one plus A two, A one plus A two, इसका 70.526 आ जाएगा, क्योंकि हमने दूरियां ऊपर से ली है तो सेंटर ऑफ मास भी ऊपर से ही आएगा। 70.526 ऐसा कुछ आंसर आ जाएगा दोस्त। तो कैलकुलेशन करने आप नहीं आए हो मेरे को पता है। अगर तुम इसको सबको स्टील में कन्वर्ट कर देते, अगर तुम सबको स्टील में कन्वर्ट कर देते, ये आता स्टील 80 इंटू थर्टी, स्टील के बदले स्टील इतना ही, और एल्यूमिनियम तो कमजोर है, उस पर स्टील लगाना है तो कम स्टील लगेगा। कितना कम लगेगा, थर्टी बाय एम, एम की वैल्यू ये है जितना भी आ रहा है। वहां से भी करोगे A one Y one bar plus A two Y two bar लगाओ, सेम आंसर आएगा। करके देख लेना घर में, यहाँ पे टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। वाई एन ठोको, आगे चलूं, घर में करके देख लोगे दोस्त, दोस्त घर में करके देख लोगे, आगे चलूं जल्दी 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 जल्दी, ताकि तुम इसको पूरे को एल्यूमिनियम बनाओ, पूरे को स्टील में बनाओ। जब तुम एल्यूमिनियम में बना रहे हो तो एल्यूमिनियम के बदले उतना ही एल्यूमिनियम लगेगा, थर्टी फोर्टी थर्टी फोर्टी। जब तुम स्टील में बना रहे हो तो स्टील के बदले उतना ही स्टील लगेगा, एट्टी थर्टी एट्टी थर्टी, स्टील के बदले उतना ही स्टील लगेगा। वाई एन ठोको 70.526 मना सूची रांची से करेक्ट। मेरे वाई एन ठोको जल्दी, समझ आया? अरे बबुआ मेरे दोस्त, अच्छा अच्छा मेरा फैमिली समझ आया कि नहीं आया बोल दो यार।
नहीं बोल रहे हैं, और लाइक तो सर हम करते ही नहीं हैं, और शेयर तो हम करेंगे ही नहीं, आप कुछ कर लो, कितना ही बेहतरीन कॉन्सेप्ट बता दो, नहीं हम तो ना करें भैया, बगल वाला करे हम ना करें, ये लाइक शेयर हम ना करें, चल हमको तो पला दो बस। ई एल एस, अच्छा देखो good, E A L by E S T क्यों नहीं हुआ? बिल्कुल सही, एम कुछ भी हो सकता है। कौन पूछ रहे थे ये? नीलेश जी। नीलेश जी एम कुछ भी हो सकता है, ई ऐसा और ऐसा कुछ भी हो सकता है, आपकी मर्जी है। लेकिन जब आप इसका मल्टीप्लाई कर रहे हो या डिवाइड कर रहे हो तो आपको थोड़ा सोचना है कि मल्टीप्लाई करते हुए डिवाइड करते हुए मैं किस उसको बढ़ाने, जैसे यहाँ पे मेरे को स्टील के वाले एल्यूमिनियम लगाना था तो बढ़ाना था, तो मैं जनरली अपने लेक्चर में समझाते हुए एम को हमेशा वन से बड़ा वाला रखता हूँ, वन से बड़ा वाला रखता हूँ, ऊपर बड़ा वाला वैल्यू रखता हूँ, क्योंकि जब मैं इसको एम से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ और अपने स्टूडेंट को समझा रहा हूँ तो उसको लगे कि बड़ा कर रहे हैं क्योंकि एल्यूमिनियम कमजोर था, और जब मैं डिवाइड कर रहा हूं तो मैं स्टूडेंट को सम, समझ आए कि सर ये एल्यूमिनियम कमजोर था, इसके वाले मजबूत चीज लगा रहे तो कम लगाए। आप उसको रेसिप्रोकल भी कर सकते हो, फिर यहाँ पे डिवाइड और यहाँ पे मल्टीप्लाई कर रहे होंगे, बस आपको समझना है कि कहाँ पे डिवाइड करना है कहाँ पे मल्टीप्लाई करना है। मेरे स्टूडेंट को अच्छी तरीके से फीलिंग आ सके इसलिए मैं एम हमेशा वन से बड़ा रखता हूं, बड़ा वाला ऊपर छोटा वाला नीचे, ताकि उसको समझ आ सके कि जब मैं एम से मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो वैल्यू बड़ी हो और डिवाइड कर रहा हूं तो वैल्यू छोटी हो। नीलेश जी समझे कि नहीं समझे? आप जो क्वेश्चन करते हैं इजी लगते हैं या आप इजी बनाते हैं इनको, या पर ये तो आप पे डिपेंड करता है, आपको उसका जवाब देना है, मैं कैसे ही अपनी तारीफ खुद कर दूं। नीलेश जी समझे कि नहीं समझे? नीलेश जी समझे कि नहीं समझे? ओके, वैसे कुछ भी ले सकते हो आप, ठीक है। ओके, तो ऐसे न्यूट्रल एक्सिस निकाला जाता है। चलो इसको बताओ, with the P load active the bending moment at A बताना है दोस्त, बेंडिंग मोमेंट बताना है। फिर बेंडिंग मोमेंट और मोमेंट का तो पूरा एक चीज बताया ही था मैं कि क्या डिफरेंस होता है बेंडिंग मोमेंट और मोमेंट का। ओके एवरीबॉडी, आपको बताना है बेंडिंग मोमेंट एट ए। देखो मोमेंट अगर मैंने पूरा बताया है आपको, डिटेल में समझाया था आपको। मोमेंट तो हर पॉइंट पे ही जीरो होता है, मोमेंट यहाँ पे भी जीरो होता है, यहाँ पे भी जीरो होता है, या हर बीम में, हर बीम में, क्योंकि मोमेंट में राइट से भी देखते हैं लेफ्ट से भी देखते हैं। मोमेंट जीरो नहीं हुआ तो गोल मे, मेले में जो गोल गोल चक्कर पचास रुपए देके खेलते हो ना, वो बीम में बैठ जाना। मोमेंट जीरो नहीं हुआ तो फोर्स इक्विलिब्रियम हो ही नहीं पाएगी, तो मोमेंट तो जीरो ही होता है। पर मोमेंट नहीं पूछा इसने, बेंडिंग मोमेंट पूछा। बेंडिंग मोमेंट सिर्फ राइट या लेफ्ट से देखते हैं, सिर्फ राइट या लेफ्ट से। मोमेंट में दोनों जगह से देखते हैं, वो हमेशा जीरो होता है। दोस्त यहाँ से प्लीज आंसर बताओगे कि नहीं बताओगे, ये बता दो पहले तुम, फिर तुम आंसर नहीं बता रहे हो फिर गुस्सा आएगा मेरे को, फिर मैं तोड़ दूंगा स्क्रीन व्रीन, फिर मैं गुस्से में स्क्रीन व्रीन तोड़ देता हूँ। ओके मजाक कर रहा हूँ भाई, बोल दो यार प्लीज, बोल दो प्लीज। नहीं बोलेंगे सर हम, ओके चलो चलो चलो, देखो मेरे भाई इंटरनल हिंज पे हमें जो ये बी पे इंटरनल हिंज है, हमेशा इंटरनल हिंज पे बेंडिंग मोमेंट जीरो होता है, तो बेंड हमेशा इंटरनल हिंज पे बेंडिंग मोमेंट जीरो होता है। तो अगर मैं इसको आरसी रिएक्शन मानता हूं तो बेंडिंग मोमेंट एट बी पे जीरो होना चाहिए, तो पी का कितना आएगा, P into L by two, और आरसी का कितना आएगा, आरसी का कितना ये आएगा ऐसा। आप आपके जो भी साइन कन्वेंशन, अपने साइन कन्वेंशन देख लेना। मेरा साइन कन्वेंशन क्या था, धोनी स्टाइल, जिसमें कोई टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं होती, जो नीचे लोड लग रहा है उसको माइनस लो, जो ऊपर लग रहा है उसको प्लस लो, Dhoni sign convention. RC into bending moment कितना होना चाहिए, जीरो। तो यहाँ से आरसी की वैल्यू कितनी आ गई, पी बाई टू। अब आरसी की वैल्यू टू पी बाई टू आ गई, तो बेंडिंग मोमेंट ए पे राइट से निकाल लो, लेफ्ट का निकालने का या रिएक्शन निकालने का क्यों टाइम वेस्ट करना, राइट हटाओ उसको, राइट से निकाल लो। राइट से निकालोगे तो ये आरसी कितना है, P by two. Upward load Dhoni style बताया था, सिखाया था, धोनी स्टाइल मतलब ऊपर वाले को प्लस लेता हूं मैं हमेशा, P by two into two L, और ये डाउनवर्ड लोड को माइनस लेता हूं, minus P into L plus one point five L, तो ये P L minus one point five L कितना आ जाएगा, P L by two, the P L by two. अब वो माइनस प्लस मत चलो यार, तुम्हारा साइन कन्वेंशन ऑथर का साइन कन्वेंशन अलग हो सकता है ना, पी एल बाई टू तो वो मैग्नीट्यूड होना पी एल बाई टू है, माइनस प्लस में मत चलो दोस्त। जल्दी से बताओ मजा आया कि नहीं आया दोस्त, जल्दी से बोलना यार दोस्त, मजा आया कि नहीं आया, सबके सब एक बार प्लीज दोस्त, मजा आया कि नहीं आया, समझ आई बात कि नहीं आई दोस्त, एक बार फटाक से बोलना जरा, कॉन्सेप्ट समझ आया कि नहीं आया? आया आया सर आया, ओके। और क्वेश्चन लेते हैं, ओके ओके ओके, मैं वही क्वेश्चन ले रहा हूं जिसमें आपको मैक्सिमम फायदा हो सके। ये ओके, अब beam has rectangular section 100 mm into two hundred mm, ठीक है जी, ठीक है, बनाते जाते हैं। ये अपने को अपने उन तीन कॉन्सेप्ट पे पूरा भरोसा होना चाहिए जो मैंने इलेवन ए एम पे आज सिखाए थे Gradeup ऐप लास्ट लैब पे, और आपको भी रिवाइज करा ही दिए तीनों कॉन्सेप्ट, तीनों कॉन्सेप्ट रिवाइज कराए हैं आपको यहाँ पे। अब beam has rectangular section 100 mm है और फिर 200 mm है, ओके। और क्या बोल रहा है, it is subject to maximum moment of 40 kilometre, then maximum bending stress developed. ये न्यूट्रल एक्सिस है, ये न्यूट्रल एक्सिस है, मैक्सिमम बेंडिंग स्ट्रेस। तो दोस्त sigma is equal to M by I into Y होता है, इसमें तो कोई राय है ही नहीं। ये मैक्सिमम बेंडिंग स्ट्रेस कितना होगा जब वाई मैक्स होगा, वाई डिस्टेंस नापते कहाँ से हैं दोस्त? दोस्त वाई नाप, किसी को तो वैल्यू पता होगी कि B D square by six आएगी, किसी को नहीं पता होगी तो मैं पूरे डिराइव कर रहा हूँ उसके लिए, पूरा ड्राइव कर रहा हूँ। वाई मैक्स, वाई नापते कहाँ से, न्यूट्रल एक्सिस से, तो वाई मैक्स इतना होगा, चाहे ऊपर को देखो चाहे नीचे को देखो, वाई मैक्स इतना होगा, ठीक है, कोई दिक्कत ही नहीं हो रही है सर। जिसको पता है डायरेक्ट फॉर्मूला वो तो इसको B D square by six करके कर चुका होगा अभी तक, नहीं तो मैं डिटेल में बता रहा हूँ, क्योंकि B D cube by twelve होता है, ये डी बाई टू होता है, ये B D cube by twelve होता है, ये डी बाई टू होता है, तो वहां से B D square by six आता है, ठीक है। तो एम कितना है, फोर्टी, कहाँ गया, फोर्टी किलोन्यूटन मीटर, इसको थाउजेंड कर दो, मीटर को मिलीमीटर करने के लिए टेन की पावर थ्री से और मल्टीप्लाई कर दो। इंटू वाई मैक्स कितना है, दो सौ एम एम था तो ये कितना है सौ M M, into B D cube by twelve, तो सौ इंटू दो सौ क्यूब बाई ट्वेल्व। ना ना कैलकुलेशन करने में टाइम वेस्ट नहीं करता हूं मैं। आप सब लोग बी बता रहे हो तो बी होगा, या जितना भी होगा मैं उसमें कैलकुलेशन में टाइम वेस्ट नहीं कर पाऊंगा दोस्त। मेरे कमांडो को यहाँ पे कम समय पे ज्यादा से ज्यादा चीजें मिलनी चाहिए। जो भी इसका आंसर आएगा, कॉन्सेप्ट में कोई दिक्कत है तो बताओ। कैलकुलेशन आप उसका चाहे ये आए वो आए वो आए, मेरे को I don't care, I am here to teach you concepts. Calculation के लिए मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं कर सकता दोस्त। ओके अमन रेविकार जी, मैक्सिमम लोग बी बोल रहे हैं तो बी ही होगा फिर, मेरे चैंपियन बोल रहे हैं भाई, सिविल इंजीनियर्स बोल रहे हैं, कोई ऐसा वैसा थोड़े नहीं कोई कंप्यूटर का बोल रहा है यार। अच्छा जी बोले तो समझ आया कि नहीं आया? अरे बोलू लाइक शेयर कर दो यार। मन्ना सोची जी राजेश झा रांची से, अमय जी बॉम्बे से, Sai Kumar ji, Arpit C sir I minimum लेंगे मेरे भाई, आई मिनिमम तो कॉलम में लेते हैं दोस्त, यहाँ पे तो आई अबाउट न्यूट्रल एक्सिस लेते हैं। और आई अबाउट न्यूट्रल एक्सिस क्यों लेते हैं? क्योंकि हमारे केसेस में जो बेंडिंग हो रही है वो अबाउट इस एक्सिस की हो रही है। अच्छा इस अब, अब उन्होंने पूछ लिया अर्पित सिंह ने, तो मैं और फिर डिटेल में जाऊंगा, फिर जब पूछोगे तो बताऊंगा मैं डिटेल में, मैं पूछोगे तो बताऊंगा दोस्त। दोस्त कॉलम वाले में कल आई मिनिमम था, समझ रहे हो कॉन्सेप्ट समझना। कॉलम वाले में कल आई मिनिमम था क्योंकि वहां पे मिनिमम लोड पे वो फेल हो जाएगा। कल बताया था दो हाथ वाला कैसे हाथ ड्रॉ करके ऐसे बताया था मैंने। आज बताता हूं दोस्त, देखो ये एक ऐसा है सपोज, ठीक है, समझना दोस्त, फीलिंग समझना। इसका क्रॉस सेक्शन ऐसा है। अब मैं दोस्त इस पे ऐसा लोड लगाता हूं तो ऐसा लोड लगाऊंगा तो दोस्त समझना इस पर्पल एक्सिस के अबाउट होगी ना बेंडिंग। समझना दोस्त, फीलिंग समझना दोस्त, मेरी राइटिंग अच्छी नहीं है पर फीलिंग अच्छी समझाऊंगा मैं। इस पर्पल एक्सिस के अबाउट बेंडिंग होगी ना दोस्त, ऐसे इधर को पर्पल एक्सिस के अबाउट बेंडिंग होगी ना, तो अगर ऐसे वाले लोड हम अपने चैप्टर सिलेबस में पढ़ते तो आई अबाउट इस एक्सिस के नहीं, आई अबाउट इस एक्सिस के नहीं, आई अबाउट इस एक्सिस के हम करते। लेकिन हमारे केस में ऐसे वाले लोड, ऐसे वाले लोड नहीं लग रहे, ऐसे वाले लोड लग रहे, ऐसे वाले। तो ऐसे वाले में दोस्त बेंडिंग हो रही है वो इस एक्सिस के अबाउट हो रही है। वाई एंड ठोको इस कॉन्सेप्ट के लिए जो आज ही तुम्हें पता चला होगा, मेरे को पता है। ओके, वो न्यूटन को किलो न्यूट किलो क्योंकि वहां पे वो किलो न्यूटन मीटर है ना, तो उसको कन्वर्ट करने के लिए यूनिट पे मत जाओ यार, यूनिट पे मत जाओ। देखो ये वाला कॉन्सेप्ट तुम्हें अभी पता चला होगा कि आई अबाउट हमेशा यही क्यों लेते हैं। कॉलम में तो दोनों से लेना है क्योंकि वहां पे ऐसे भी खूब निकल सकती है, कल बताया था, ऐसे भी बताया था मेरे भाई। वाई एन ठोको सबके साथ बेहतरीन कॉन्सेप्ट बताया है। अर्पित जी को समझ आया, बाकियों को समझ आया कि नहीं? क्या बोल रहा हूं कि अगर मैं ऐसा वाले लोड अपने सिलेबस में पढ़ता तो इस एक्सिस के अबाउट I लिखता, B D cube by twelve नहीं, D B cube by twelve. अगर ये बी है ये डी है तो डी बी क्यूब बाई ट्वेल्व पड़ता है। अरे फीलिंग आई कि नहीं आई दोस्त? बहुत कॉन्सेप्ट खुल रहे हैं आज, बहुत तार खुल रही है दिमाग की, फील आ गया नीलेश जी को। ठीक है दोस्त, एमएसक्यू क्वेश्चन दोस्त, एमएसक्यू क्वेश्चन है आपके लिए।
बिल्कुल दोस्त, एमएसक्यू क्वेश्चन है, करो सॉल्व करो, सॉल्व करो, सॉल्व करो, सॉल्व करो दोस्त। मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस बताना है। ये बीम ऐसा है, उसी बीम को ऐसे कर दिया है, ये केस वन है और उसी बीम को ऐसा कर दिया है केस टू। कॉन्सेप्ट चमक गया नीलेश जी को, नीलेश जी को कॉन्सेप्ट चमक गया, बहुत बढ़िया। सबके सब दोस्त एक बार करो कमाल। एमएसक्यू दोस्त, पहले वाला एमएसक्यू था क्या? नहीं था। एमएसक्यू आपके लिए स्पेशली यही बीम को ऐसे घुमा के रखा है, वो छोटी लग रही है उसमें मत जाना फॉन्ट साइज पे, इसी बीम को ऐसा रख दिया है। तो मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस का बताना है। ओके ओके, ये ratio of case one to ratio मतलब एमओआर रेशियो, रेशियो मतलब एमओआर रेशियो, रेशियो मतलब मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस का रेशियो। ओके, तो मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस दोस्त बहुत आसान है, टेंशन नहीं लेने का दोस्त। मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस क्या होता है? सिग्मा वाई इंटू जेड। तो moment of resistance upon of one upon moment of resistance of two कितना होगा? Sigma Y of Z one और sigma Y of Z two. अच्छा सुनो, कोई मेटल ऐसा है जब तुमने उसको घुमाया, जब तुमने उसको घुमाया, जब तुमने उसको घुमाया तो वो पहले ये चांदी का था और घूमने के बाद सोने का हो गया, तब तो मैं सुनार की दुकान में जाऊंगा, मैं कहूँ लल्ला लाओ चांदी लाओ, और उसके बाद घुमा दूंगा, ऐसा सोना बन जाएगा, बाहर निकलते ही चांदी के रेट पे सोना आ गया। तो क्यों पढ़ाता मैं फिर यहाँ पे? <laughs> ओके, मजाक कर रहा हूँ। तो मेरे भाई अगर घुमाने के बाद मटेरियल चेंज नहीं होगा तो सिग्मा वाई तो चेंज नहीं होगा, तो वो आपको उसको एलिमिनेट भी कर सकते हो। तो ये होगा Z one by Z two. Z one क्या होता है? आई बाई वाई मैक्स। तो इसका B D cube by twelve by D by two करोगे तो B D square by six. तो ये बी बी एक्स है, डी बी एक्स है, तो बी डी स्क्वायर को एक्स क्यूब बाई सिक्स लिख सकते हैं, बी डी स्क्वायर को एक्स क्यूब बाई सिक्स लिख सकते हैं upon Z two, upon Z two, upon Z two. मेरे भाई जेड वन को कैसे लिखा? जेड वन को कैसे लिखा? अपॉन जेड टू। इसको कैसे लिखा मैंने? X cube by six upon Z two. कैसे लिखा इसको? एक्स क्यूब बाई सिक्स, क्योंकि मेरे भाई B D square by six होता है, B D cube by twelve divide by D करके, तो बी डी स्क्वायर में बी और डी दोनों ही एक्स हैं। अच्छा, तो एक्स क्यूब बाई सिक्स, अब एक्स इसका कैसे निकालें? इसका भी कैसे होगा दोस्त? दोस्त जेड टू बी क्या होगा दोस्त? जेड टू बी क्या होगा दोस्त? जेड टू होगा I two by Y max, I two by Y max. अब आई टू निकालने के लिए दोस्त समझना चीजों को, ये एक्स है, ये भी एक्स है, ये एक्स है, ये एक्स है, ये 90 डिग्री है, ये 90 डिग्री था तो वहां भी 90 डिग्री रहेगा, तो ये वाली चीज कितनी हो जाएगी रूट टू एक्स, यहां से यहां तक कितनी हो जाएगी रूट टू एक्स, और यहां से यहां तक भी कितनी हो जाएगी root two root two x, तो रूट टू एक्स होगी, तो ये आधी यहां से यहां तक रूट टू एक्स, तो ये भी रूट टू एक्स, तो ये root two x by two होगी, कितनी होगी एक्स बाई रूट टू। तो दोस्त यहाँ पे जेड टू क्या होगा आई टू, आई टू क्या होगा ट्राइंगल का इसके अबाउट निकाल लो, बेस के अबाउट, ट्राइंगल का बेस के अबाउट क्या होता है B H cube by twelve, और ऐसे ऐसे दो ट्राइंगल है तो टू से मल्टीप्लाई कर दो, टू से मल्टीप्लाई कर दो, तो टू से एक ट्राइंगल कितना होगा B H cube by twelve, base कितना है root two x, root two x into h cube, height कितनी है उसकी x by root two, x by root two B H cube by twelve, ये हो गया। दो क्यों मल्टीप्लाई किया, दो रेक्टेंगल है और एक रेक्टेंगल का आई कितना होता है B root two x into h cube B H cube by twelve, और वाई वाई मैक्स कितना है यहाँ से यहाँ तक एक्स बाई रूट टू। मेरे भाई इस सबको सॉल्व करोगे, मैं उस कैलकुलेशन में ही जा रहा, यहाँ पुट करोगे तो आंसर आ जाएगा रूट टू, एक्स क्यूब से एक्स क्यूब कट जाएगा, एक्स क्यूब से एक्स क्यूब कट जाएगा, रूट टू आएगा। तो moment of ratio of case one to case two is root two, correct. Case one is stronger in bending, बिल्कुल जब उसका रेशियो रूट टू है जो वन से बड़ा होता है दोस्त, तो वो स्ट्रॉन्गर होगा, तो स्ट्रॉन्गर होगा। Moment of case one is stronger क्योंकि रूट टू है भाई, रेशियो वन से बड़ा है तो वो स्ट्रॉन्गर है। अच्छा तीसरा क्या है, case two is stronger in shear, case two is stronger in shear. अच्छा दोस्त मेरे भाई shear, जो shear स्ट्रेस होते हैं ना दोस्त, फीलिंग लेना दोस्त, फीलिंग लेना, shear स्ट्रेस होते हैं वो ऐसे होते हैं, ऐसे बीच में ज्यादा होते हैं, तो ये वाला चीज अच्छा है कि जहां पे कम shear थे वहां पे कम मटेरियल, कम एरिया, कम एरिया, कम एरिया, कम एरिया, कम एरिया, और जहां पे ज्यादा स्ट्रेस थे वहां पे ज्यादा एरिया, अपेयर टू दिस। इसमें तो shear स्ट्रेस तो ऐसे ही होता है ना, ऊपर नीचे ऐसे नीचे और बीच में ऐसा, बीच में ऐसा, तो इसमें हर जगह ही चाहे वहां पे जीरो स्ट्रेस था चाहे वहां ज्यादा स्ट्रेस था, आपने बराबर एरिया दिया। लेकिन ये वाला फिर भी लॉजिकल है, जहां पे जीरो था वहां पे कम एरिया दिया, जहां पे ज्यादा था तो shear में ये वाला मजबूत है दोस्त, shear में ये वाला मजबूत है। तो ए सी डी मेरे भाई इस क्वेश्चन में कितने ही ना जाने कितने कॉन्सेप्ट ठोक दिए यार, वाई एन ठोक देना तुम जरा, इस क्वेश्चन में न जाने कितने कॉन्सेप्ट लगा दिए यार, कितना ही, मतलब ये खुद बनाया हूं मैं कल रात को क्वेश्चन दोस्त खुद, और इलेवन एम पे ऐप पे मैंने कहा था कॉन्सेप्ट पढ़ाऊंगा, रात को एट पी एम पे क्वेश्चन करूंगा, खुद बनाया हूं, ये टाइप भी खुद ही किया हूं मैं। ट्राइंगल का B H cube by thirty six Mushtaq मेरे भाई होता है सेंटर ऑफ मास के अबाउट, बेस के अबाउट होता है B H cube by twelve. Okay मेरे दोस्त, सर shear फोर्स के ऊपर कपल का कोई इफेक्ट होता है क्या? बिल्कुल होता है अभिषेक जी, बिल्कुल होता है। जैसे ये आपका है ना, ये आपने एम लगा दिया, सॉरी ये आपने एम लगा दिया, तो उसका कैलकुलेशन करना, यहाँ एम, इस एम के कारण यहाँ पे फोर्सेज आ जाएंगी ऐसे और ऐसे, एम बाई एल, तो फोर्सेज आ गई तो shear फोर्स आ गया, एम के कारण shear फोर्स आया, रिएक्शन आया, उसके कारण shear फोर्स आ जाएगी। मेरे भाई वाई एन बोलना यार, मजा आया कि नहीं आया दोस्त यार, बोलो जरा यार, सबके सब कमेंट बॉक्स में, कॉन्सेप्ट में। Okay, what is about correct about bending stress, ये आप दोस्तों आपको बहुत ज्यादा पता होगा पहले से ही। मेरे को नहीं लगता ये क्वेश्चन आप शायद दूसरी या तीसरी बार कर रहे होंगे दोस्त, ये क्वेश्चन आप दूसरी या तीसरी बार कर रहे होंगे यदि आप मेरे को रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं तो। बिल्कुल होल सेक्शन का आई होता है तो हमने उसको दो पार्ट में करके इंटू एक ऊपर वाले पार्ट का इंटू टू कर दिया, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है दोस्त, बिल्कुल भी किसी भी प्रकार से कोई दिक्कत नहीं होगी उसमें। अच्छा ये तो यार बहुत बार आप मेरे स्टूडेंट हो तो लगातार पता नहीं कितनी बार एमएसक्यू कर लिए होंगे यार आप, कितनी ही बार। What is correct about bending stress? अच्छा ये वाला नहीं किया, वो दूसरा था, सॉरी सॉरी, ये वाला क्वेश्चन पहली बार है, ये भी कल मैं टाइप किया हूँ, ये भी मैं कल टाइप किया हूँ, वो दूसरा क्वेश्चन था जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, ये वाला नहीं था, वो ये वाला नहीं था। ओके तो वो दूसरा था, समझ गया मैं। बेंडिंग स्ट्रेस क्या होता है? What is correct about bending stresses? Shear force is always zero. नहीं जी, बेंडिंग शियर का और शियर का तो कोई लेना देना नहीं है। प्योर बेंडिंग के लिए मैं शियर फोर्स जीरो कह सकता हूं, प्योर बेंडिंग के लिए नहीं, ए नहीं अंकिता जी, प्योर बेंडिंग के लिए मैं शियर स्ट्रेस जीरो कह सकता हूं, ये प्योर बेंडिंग नहीं है ना ना ना। Stress are always linear. What is about bending stresses? Stress are always linear. Uh, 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 surprise, surprise sir, नहीं लीनियर नहीं होते। आपको लग रहा होगा अरे सर अभी तो आपने बताया था ऐसा होता है। मेरे भाई अगर आप रिवाइंड करोगे ना, हर एक वर्ड पे मेरे, मैं पचास बार सोचता हूँ या सौ बार पढ़ा चुका है पहले, हर एक वर्ड फिक्स हो चुका है। गारंटी चैलेंज दे रहा हूं मैं आपको, चैलेंज दे रहा हूं। मेरा वीडियो जरा रिवाइंड करना बीस पच्चीस मिनट बाद, बीस पच्चीस मिनट पहले, जहां पे मैं दोस्त ये पढ़ा रहा था, मेरा बीस पच्चीस मिनट पहले वीडियो रिवाइंड करना ना, जहां पे मैं ये पढ़ा रहा था, ये वाला चीज, ये वाला चीज, यहाँ रिवाइंड करोगे ना तो आपको एक चीज पता चलेगी दोस्त। यहाँ आप रिवाइंड करोगे तो आपको एक चीज पता चलेगी। जब मैंने बोला कि लीनियर रहेगा तो मैंने कहा था इलास्टिक केस, इलास्टिक केस के लिए लीनियर बोला था मैंने, वर्ड यूज किया था दोस्त वहां पे। हर एक वर्ड मैं सोच समझ के, ऐसे नहीं कि मुंह उठाया कुछ भी बोल दिया, हर एक वर्ड सोच समझ के बोलता हूं दोस्त। वो इलास्टिक केस दोस्त मैंने वहां पे बोला था, इलास्टिक केस, इलास्टिक केस के लिए। आपने खुद ही स्टील में प्लास्टिक पढ़ चुके हो यार। प्लास्टिक केस में दोस्त ऐसा भी हो जाता है, वो प्लास्टिक केस में दोस्त जो स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूशन है लीनियर के बदले वो कांस्टेंट भी हो जाता है ऐसा प्लास्टिक केस में। और मैं वहां आपको जब फॉर्मूला बता रहा था दोस्त, मैंने इलास्टिक केस के लिए बोला था, तो ऑलवेज सही नहीं है, बहुत ज्यादा बेंडिंग हो जाती है तो यील्डिंग वाले जोन में चल जाता है दोस्त, और यील्डिंग पहले तो बढ़ता रहता है ऐसा, यील्डिंग वाले जोन में कांस्टेंट आ जाता है ऐसा।
तो ऑलवेज लीनियर मैं नहीं कह सकता दोस्त, कॉन्सेप्ट बहुत गहरा था, इसलिए एमएसक्यू खुद बनाया हूं मैं। ये एमएसक्यू कोई बुक तो है नहीं जिंदगी में आज, आज तक। स्ट्रेन, हाँ स्ट्रेन हमेशा लीनियर रहेगा, क्योंकि स्ट्रेन में कोई दिक्कत नहीं है, स्ट्रेन बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, स्ट्रेन बढ़ता जाएगा। स्ट्रेस एक समय बाद कांस्टेंट हो जाता है। हम ये वाला स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व मानते हैं। बेंडिंग स्ट्रेस को जो आदमी फॉर्मूला बनाया था ना मेरे पास, माइल्ड स्टील का तो अलग होता फॉर्मूला, स्ट्रेस स्ट्रेन ऐसा होता, कॉपर के लिए ऐसा होता, एल्यूमिनियम के लिए ऐसा होता, किसी चीज के लिए ऐसा होता, किसी चीज के लिए ऐसा होता। उसने कहा हटा सावन की घटा, चल मैं हर दुनिया के हर मटेरियल के लिए आइडियलाइज स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व ये मानूंगा। तो स्ट्रेस एक समय के बाद कांस्टेंट हो जाता है ऐसा, लेकिन स्ट्रेन ठीक है आप कितना, वो हमेशा लीनियर रहेगा। Strain is always linear. If it is pure bending then stress at neutral, हाँ प्योर बेंडिंग है, okay, if it is pure bending, pure bending के लिए elastic is the better word, elastic bending, neutral axis पे स्ट्रेस जीरो रहेगा, करेक्ट, सी और डी। मेरे भाई वाई एन बोलना प्लीज सबके सब। बहुत खतरनाक क्वेश्चन था दोस्त, बहुत डीप कॉन्सेप्ट चाहिए, बहुत डीप कॉन्सेप्ट चाहिए इसको समझने के लिए। समझे कि नहीं आप लोग मेरे दोस्त, एक बार सबके सब बता दो, समझे कि नहीं मेरे दोस्त, समझे कि नहीं सबके सब, एवरी कमांडो एवरी चैंपियन। और मैं होमवर्क में कौन सा क्वेश्चन दूं आपको, ये वाला तो हो गया है होमवर्क में, ये वाला क्वेश्चन भी हो गया है, ये इलास्टिक था, ये वाला हो गया है होमवर्क में। चलो मैं ये दे देता हूँ होमवर्क। देखो एक सर्कुलर लॉग है, सर्कुलर, अब इसमें कितने रेक्टेंगल बन सकते, इसका डायमीटर डी है, इसका डायमीटर डी है, इसमें कितने रेक्टेंगल बन सकते हैं दोस्त, एक रेक्टेंगल ये बन सकता है दोस्त, इसमें एक रेक्टेंगल ये बन सकता है दोस्त, इसमें रेक्टेंगल ये बन सकता है दोस्त, इसमें इन्फानाइट रेक्टेंगल बन सकते हैं। उसमें से सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट वाला ये है सपोज, तो इसमें बी और डी की वैल्यू बतानी है in terms of capital D. इस सर्कुलर लॉग में इन्फानाइट बन सकते हैं, उन इन्फानाइट में से आपको बी और डी की वैल्यू बतानी है in terms of capital D, in terms of capital D. Okay दोस्त, ये आपका होमवर्क है। कमेंट बॉक्स में जो भी आएगा मैं स्क्रीन में लाऊंगा, अपनी पीपीटी में लाऊंगा अगले दिन कल आठ बजे, और नहीं भी ला पाया तो फिर आज की तरह ही वो खोल के दिखा दूंगा। मेरे दोस्त don't wait, the time will never be just right. जो करना है आज से अभी से करना स्टार्ट कर दो दोस्त। मेरे भाई ये एक जैसे आप ऐप खोलेंगे ना तो ऐप में प्रिपेयर सेक्शन में जाएंगे तो प्रिपेयर सेक्शन में अगर आपने ऊपर सिविल चुन रखा है, मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल ए जे नहीं चुनने का है, सिविल चुन रखा है आपने ई एस सी GATE, तो वहां पे आपको फ्री सीरीज दिखा देगी और लास्ट लैब में रिमाइंड भी कर देना। अब ये तो पुरानी वाली है, आजकल जो भी दिखा रहा होगा, ये तो हो चुके हैं ओसीएफ के क्वेश्चन हो चुके हैं, आजकल जो भी दिखा रहा होगा वहां पे जाके रिमाइंड भी कर लेना ताकि आपको अब सब पूरा दिखाएगा। तो पुराने वाले हैं जो हो चुके हैं। अच्छा ये तो पेड स्टूडेंट्स के लिए तो ये होता है कोर्सेज उनके और माई सुपर। अच्छा अगर आप होम पे जाके यहाँ सर्च ऑप्शन मेरा नाम लिख देंगे ना, आपको CIVIL ENGINEERING ऊपर सेलेक्ट करना है, आप मेरा नाम लिख देंगे ना, यहाँ पे मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल भी होगा, आपको सिविल चेक करना है। आप मेरा नाम लिख सकते हैं अभिनव नेगी, मेरे नाम बहुत सारे अभिनव लिखे होंगे, क्या नाम राइट लिखा रहेगा, आप मेरे को वहाँ पे फॉलो मी कर सकते हैं। दोस्त ये पूरा कंप्लीट शेड्यूल है। कल मैं वापस आपसे मिलूंगा 11 AM पे मोर सर्कल के नए क्वेश्चंस के साथ। दोस्त मोर सर्कल के नए क्वेश्चंस के साथ आपसे मैं फिर मिलूंगा कल। गोपी किशन जी केरला से, गोपी किशन जी यार मैं आप कल उस दिन सेशन लेने आया यार, वो जो नया टॉपिक ऐड हुआ है सॉइल में, मेरे को लगा आप आओगे, आप आए नहीं उस दिन यार। तो एवरीबडी या गोपी किशन या I miss you lot या Gopi. Okay Gopi, one of my favorite student. Gopi, will meet someday yaar. If you ever come Noida, please meet me. Okay. And Gopi, please on the abhinav.negi at the uh, at the rate gradeup.co na, abhinav.negi at the rate gradeup.co. Whatever is the feedback of the courses, what is your feedback about us, every negative and positive thing, please write me on that mail. I will be very willing to see that mail so that we can improve in a better direction. Whatever, if whatever you like, good or bad, if something is bad, then also that also. So my friends, you will meet me 11 a.m. Mohr Circle. I know मैं आपको मोर सर्कल पढ़ा चुका हूँ, लेकिन फिर से यहाँ पे मोर सर्कल होगा नए क्वेश्चंस के साथ। और कल मिलेंगे फिर वापस से यहाँ पे कंप्लीट टॉर्शन इन 1 आवर। ये कल की क्लास रहेगी, जोशी सर की 3 बजे रहेगी, traffic flow and density. Okay, तो ये पूरा ताबड़तोड़ सीरीज का शेड्यूल है और ये है मेरा लास्ट लैब का। ठीक है, मेरे पास GATE अप बहुत पेड कोर्सेज भी हैं, जैसे GATE के लिए गियर अप कोर्स है, रैंक अप कोर्स है, क्रैश कोर्स जो कॉन्सेप्ट पे फोकस करता है, रैंक ये रैंक अप कोर्स करता है न्यूमेरिकल पे focus. Okay okay, I have some medical issue. Okay okay Gopi, please take care of yourself Gopi, all the best wishes. अच्छा, विजन कोर्स जो है वो ESE GATE है, super set of all courses, जिसमें टेक्निकल भी होगा, नॉन टेक्निकल भी होगा, ESE का भी कंप्लीट सिलेबस होगा, GATE का भी कंप्लीट सिलेबस होगा। जितने ही Gradeup में कोर्सेज हैं सब में आपको, सारे के सब में, सब के सब में आपको पीडीएफ नोट्स मिलते हैं, एकदम कंपटीशन के हिसाब से, फालतू कुछ नहीं, कंपटीशन के हिसाब से मॉक टेस्ट मिलते हैं, एमएसक्यू, एमसीक्यू सारे आपको क्विजेस मिलते हैं, आफ्टर एवरी क्लास क्विज मिलेगा आपको और पीडीएफ मिलेगा और कंप्लीट सब्जेक्ट वाइज भी मिलेगा। ओके, Gradeup पर नंबर नंबर लॉगिन नहीं होता है, अब ये तो नहीं पता, आप 96500 इस पर कॉन्टैक्ट कर लेना, इस पर कोई भी डिटेल है या मेल लिख देना help at the rate gradeup dot co. अच्छा, जा सारे कोर्स लेने के लिए आपको Gradeup सुपर लेते ही आप जितने भी कोर्सेज होंगे सबका सब्सक्रिप्शन आप ले सकते हैं, जितने भी कोर्स होंगे सब पे एनरोल कर सकते हैं, आपको Gradeup सुपर का सब्सक्रिप्शन लेना है। ओके, बेस्ट फैकल्टी हमारे पास more than 60 plus of students are in top 100, इनमें सबका इंटरव्यू भी है, इसका इंटरव्यू तो मैं ही लिया था। आप ये इंटरव्यू अचीवर कॉर्नर में Gradeup GATE चैनल पे भी देख सकते हैं। अगर आपको मॉक टेस्ट चाहिए तो ग्रीन कार्ड ले सकते हैं। I hope आपको ये सेशन पसंद आया हो दोस्त। 10 PM पे कौन कौन आ रहा है? कॉन्सेप्ट बहुत फोड़े हैं आज के सेशन में दोस्त हमने। 10 PM पे कौन कौन आ रहा है Gradeup GATE चैनल पे टुडे?
अगर आप 2021 के लिए तैयारी कर रहे हैं तो कैसे, 2022 और 2021 में कंफ्यूजन है तो कैसे। ओके, ये today Gradeup GATE चैनल पे, यूट्यूब मैं पहले ही टेलीग्राम पे शेयर कर चुका हूँ सुबह ही लिंक, ओके, अपने उस पर भी कर चुका हूँ। तो 10 पीएम पे Gradeup GATE चैनल पे कैसे आपको आगे बढ़ना है, जो 2021 के लिए आगे बढ़ रहे हैं या 2022 के लिए आगे बढ़ रहे हैं, 10 पीएम पे मिलते हैं 20 मिनट के लिए आज Gradeup GATE चैनल पे। उम्मीद करता हूँ आप सबके सब वहां पे आएंगे। ओके, Gradeup GATE चैनल पे, सिविल चैंपियन में नहीं, Gradeup GATE पे। थैंक यू, कल मिलते हैं फिर, इसके बाद तो मिलेंगे कल 11 बजे और फिर शाम को 8 पीएम पे, इसके बाद कल 11 बजे फिर 8 पीएम पे। Thank you, prep smart, be safe, go Gradeup. Thank you, thank you. Hemant Meena ji, Abhinav dot Negi at the rate Gradeup dot co. Thank you.